सो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है और एक नए वीडियो में। सो दोस्तों, आज हम लोग आए हैं 10 किलोवाट के ऑन ग्रिड सोलर प्लांट के साइड पे। यहाँ पे हम लोग जो है 10 किलोवाट का on grid solar system install कर रहे हैं। सो दोस्तों, इस पे पूरी तरह से जो है हम लोग जानकारी देंगे कि 10 किलोवाट का सोलर पैनल का कनेक्शन वगैरह कैसे होता है और कैसे करना है। तो सबसे पहले हम लोग स्ट्रक्चर को जो है रेडी कर लेते हैं और स्ट्रक्चर जो भी लगता है दोस्तों वो साउथ डायरेक्शन की ओर है जो है लगता है। तो टोटल यहाँ पे हमारा जो पैनल का क्वांटिटी होगा वो उन्नीस है। यहाँ पे हम लोग 10 किलो वाट का जो है सोलर प्लांट को इंस्टॉल करेंगे। तो एक पैनल का वाटेज की बात करें तो दोस्तों एक पैनल का वाटेज जो है वो 545 वाट का है, जिसका वीओसी दोस्तों 49 पॉइंट समथिंग कुछ है। पर इसको आपको पैनल का जो भी डेटा शीट है आपको दिखाएंगे। हाँ, सारा पैनल जो है नीचे रखा हुआ था। तो अभी सबसे पहले हम लोग पैनल को जो है अलाइनमेंट कर लेते हैं स्ट्रक्चर को, ताकि हमारा स्ट्रक्चर का होल जो है वो मिसमैच ना करे। तो सेंटर में एक पैनल ऊपर और एक पैनल नीचे, और उसके बाद जितने भी लेग्स है सब में जो है फास्टनर से लॉक कर दिया जाएगा। और ये जो फास्टनर है दोस्तों ये तीन इंच का फास्टनर है। तो इसमें हम लोग दो इंच जो है छत पे ड्रिल किए हैं और एक इंच जो है इनका बाहर निकला हुआ है। तो इससे जो है छत में छेद नहीं होता है और सीपेज वगैरह का कोई डर नहीं होता है, क्योंकि इसके ऊपर और सिविल वर्क भी होने वाला है। वो भी आपको हम वीडियो में दिखाएंगे कि कैसे सिविल वर्क काम होता है और किस तरीके से जो है आपका सीपेज वगैरह जो है बंद हो जाता है।
सो दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले आप अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे, ताकि मैं जो भी नए नए वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए।
तो
और ये जो वीडियो होने वाला है दोस्तों ये फुली नॉलेजफुल वीडियो होने वाला है। इससे आपको पूरा एकदम समझ में आ जाएगा कि एक ऑन ग्रिड सोलर प्लांट का जो है कनेक्शन किस तरह से होता है और ऑन ग्रिड सोलर प्लांट में किन किन चीज़ों का जो है ज़रूरत पड़ने वाला है। और फाइनल में इसका जो है आपको प्राइस भी बताने वाले हैं कि इसका टोटल कॉस्टिंग जो है कितना पड़ने वाला है। तो यहाँ से कुछ नज़ारा जो है इस तरह से है जो काफ़ी सुंदर दिख रहा था पूरा, और ये काफ़ी ज़्यादा हाइट में है। तो इसके लिए जो है अभी हम लोग दो ही पैनल, एक स्ट्रक्चर पे दो पैनल करके ही लगाए हैं। और अब अब आते हैं दोस्तों नीचे हम लोग इन्वर्टर की ओर। तो इन्वर्टर जो हम लोग वाल पे अभी लटका दिए हैं, जिसको फिक्स कर दिए हैं इन्वर्टर को। और ऊपर हम लोग सोलर पैनल नहीं लगाए हैं पूरा, क्योंकि ओपन एरिया है, बहुत तेज हवा अगर चलता है तो रिस्क रहता है पैनल उड़ने का। तो इसी वजह से जो जब तक सिविल वर्क नहीं होता हम लोग पैनल को जो है ऊपर में नहीं चढ़ाएंगे। तो इन्वर्टर का डेटा आपको यहाँ से दिख जाएगा, मॉडल नंबर वगैरह सारा कुछ यहाँ पे आपको दिखेगा।
और ये सनग्रो कंपनी की 10 के का on grid solar inverter है। यहाँ पे आपको दिखेगा ये, यहाँ पे आप देख सकते हैं serial number, model number, maximum input voltage जो है 1100 है, मिनिमम एमपीपीटी वोल्टेज जो है 160 है। मतलब कम से कम जो है 160 वोल्ट आपको डीसी देना है सोलर से। एसी का भी आपको दिख जाएगा। ये इन्वर्टर जो है ये थ्री फेज इन्वर्टर है। जो भी सोलर पैनल का कनेक्शन होगा दोस्तों, इन्वर्टर देख के ही सोलर पैनल का कनेक्शन होता है। तो यहाँ पे हम लोग टोटल उन्नीस पैनल लगा रहे हैं, तो उन्नीस पैनल का अगर सीरीज कर देते हैं दोस्तों तो एक स्ट्रिंग भी हम लोग बना सकते थे इस पे, इस इन्वर्टर पे दे सकते हैं। पर हम लोग को यहाँ दो स्ट्रिंग बना के इस पे कनेक्ट करते हैं, क्योंकि इस पे दो एमपीपीटी है तो दो एमपीपीटी अलग अलग एमपीपीटी में हम लोग कनेक्ट कर दो स्ट्रिंग बना के देंगे ताकि जो है एम्पियर ज़्यादा मिले। तो अब हम लोग जो है लेग लेग को हम लोग यहाँ पे ढलाई कर रहे हैं। सिविल वर्क जो है वो हो रहा है, क्योंकि ये जो है बड़े साइज में ढलाई करना पड़ेगा, वेट ज़्यादा होना चाहिए ताकि आपका जो है आंधी तूफान में आपका स्ट्रक्चर जो है वो उड़े नहीं और आपका पैनल वगैरह सारा कुछ जो है सुरक्षित रहे। और जिस एरिया पे ये सिस्टम लगा है यहाँ पे पूरा ओपन एरिया है, तो थोड़ा इन सब चीज़ों का जो है ध्यान रखना है। और नीचे अगर टाइल्स रहेगा तो वो ढलाई जो है पकड़ेगा नहीं, इसकी वजह से जो है टाइल्स को तोड़ा गया है, उसके बाद ढलाई किया गया है। आप देख सकते हैं इधर में भी जो है चारों लेग हमारा फिक्स हो चुका है। और यहाँ बड़े बड़े चट्टान है, तो व्यू जो है यहाँ काफ़ी अच्छा जो है दिख रहा था। और फाइनली ये ढलाई होने के बाद नेक्स्ट डे हम लोग इस पे जो है सोलर पैनल्स वगैरह सबको कनेक्ट करेंगे और वायरिंग वगैरह सारा कुछ करेंगे। हम लोगों ने इन्वर्टर को जो है लगा चुके हैं। अब ये नीचे आते हैं एसीडीबी डीसीडीबी को लगाने के लिए। तो ये दोस्तों हमारा डीसीडीबी जो है टू इन टू आउट हमारा डीसीडीबी है, क्योंकि दोस्तों हमारे इन्वर्टर में जो है दो स्ट्रिंग हम लोग कनेक्ट करने वाले हैं। तो ये हमारा यहाँ से सोलर का आउटपुट निकलेगा एक स्ट्रिंग का, और दूसरे स्ट्रिंग का यहाँ पे इनपुट आएगा और एसपीडी लगा हुआ है, इधर से जो है आउटपुट निकलेगा। तो दो आउटपुट हमारा डीसीडीबी से निकलेगा सोलर की। और यहाँ हम लोग एसीडीबी जो है एसी डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स लगाए थ्री फेज की। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थ्री फेज का जो है सेवन पॉइंट फाइव किलो वाट से लेके पंद्रह किलो वाट तक का ये ए सी डी बी को आप जो है लगा सकते हैं। और ये इन्वर्टर में जो है वायर जो कनेक्ट होता है एसी की, मतलब ग्रिड का वायर जो कनेक्ट होता है कुछ इस तरह से कंपनी से ही जो है कनेक्टर आपको मिलता है, और वायर्स वगैरह जो है कुछ इस तरह से कनेक्ट होता है। तो ग्रिड से जो है आपका चार वायर कनेक्ट होगा, तीन फ़ेज़ और एक न्यूट्रल जो कॉमन रहता है। तो चारों वायर जो है कनेक्ट हो चुका है। अब इसको जो है अच्छे से इस केस में फंसा देते हैं और उसके बाद इन्वर्टर में जो है कनेक्ट कर देते हैं और नीचे हम लोग चलेंगे कनेक्शन करने के लिए। या सबसे पहले हम लोग या तो फिर सोलर पैनल्स की कनेक्शन कर लेते हैं। तो इन्वर्टर का वायरिंग जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इसको जो है हम लोग इन्वर्टर में कनेक्ट करने वाले हैं। और इन्वर्टर में बॉडी अर्थ देना बहुत ज़रूरी है। जब भी बड़े सिस्टम को लगाते हैं तो इन्वर्टर पे बॉडी अर्थ ज़रूर दें। और टोटल अर्थिंग जो है वो तीन होना चाहिए, एक लाइटिंग अरेस्टर का, एक डीसी का मतलब सोलर और डीसी डीबी बॉक्स में आके कनेक्ट होगा, और एक इन्वर्टर का, एसी का, वो पर्सनल होता है दोस्तों। तीन अर्थिंग होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पे हम लोग लगाए हैं टू इन टू आउट का डीसीडीबी बॉक्स, और ये यहाँ पे हमारा जो है फ्यूज बॉक्स है, ये पंद्रह एम्पियर का फ्यूज लगाए हैं। और जो भी सोलर पैनल्स की वायरिंग हुआ दोस्तों वो सिक्स स्क्वायर एम एम की वायर से जो है six square M M D C wire से जो है वायरिंग वायर, जो भी वायर यूज किया हम लोग सारा पॉलीकैब कंपनी की वायर्स है। और यहाँ देख सकते हैं दूसरे वाले फ्यूज में भी जो है पंद्रह एम्पियर का फ्यूज है। और फ्यूज को हमेशा कंटिन्यूटी जो है चेक करके ही लगाए, क्योंकि बहुत समय बहुत सारे में ऐसे रहता है कि फ्यूज़ ख़राब रहता है और आप जो है देखेंगे कि वोल्टेज वगैरह नहीं आ रहा, पर आपका फ्यूज़ का चलते भी आपका आउटपुट जो है डीसीडीबी से नहीं आता है। तो सारे चीज़ों को चेक करके आप जो है कनेक्ट कीजिएगा। ये हमारा वायर जो है डीसीडीबी से निकल के इन्वर्टर पे आया है। दो स्ट्रिंग हम लोग बनाए हैं, दोनों स्ट्रिंग जो है यहाँ पे कनेक्ट किए हैं। और जो भी रेड वाली वायर है पॉजिटिव और नेगेटिव को मार्किंग किया, जो रेड है वायर है वो हमारा रेड टेप से जो है मार्किंग किया है। ये हमारा आरएमएस सिस्टम है। यहाँ से आप इस पे आप मोबाइल को कनेक्ट करके आप अपने मोबाइल से भी देख सकते हैं। और जो पीला वाला वायर दिख रहा है दोस्तों, पीला वायर, ये हमारा इन्वर्टर का बॉडी अर्थ है दोस्तों। ये इसको हम लोग जो है बॉडी अर्थ में, इन्वर्टर का बॉडी अर्थ में कनेक्ट किए हैं। तो इस पे हमारा टोटल तीन अर्थिंग देना बहुत ज़रूरी है, एक लाइटिंग अरेस्टर का, एक डीसी का और एक एसी का। यहाँ पे हमारा एसीडीबी जो है वो लग चुका है। एसीडीबी का ये फ्यूज है, ये एसपीडी, और यहाँ से होते हुए आउट एसीडीबी का जो आउटपुट है निकल के इन्वर्टर पे आके कनेक्ट हुआ है। और जो हमारा इन्वर्टर है ये थ्री फेज का इन्वर्टर, तो चार वायर जो हमारा नीचे से भी आएगा और चार वायर अभी हम लोग इस इन्वर्टर पे कनेक्ट करने वाले हैं। और जितने भी वायर्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं दोस्तों सारे पॉलीकैप्स कंपनी की है। आप सिक्स स्क्वायर एम एम की वायर से हम लोग ग्रिड से जो है इन्वर्टर में कनेक्ट करने के लिए लिए हैं। और 2.5 की जो वायर है दोस्तों वो हमारा बॉडी अर्थ वगैरह के लिए हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे एक लाइटिंग अरेस्टर भी लगाए हैं और जब भी आप सोलर सिस्टम लगाते हैं तो लाइटिंग अरेस्टर जो है ज़रूर लगाएँ।
सो, हमारे दोनों ही स्ट्रक्चर में जितने भी सोलर पैनल्स लगाने थे सबको लगा दिए हैं। अब सोलर पैनल्स की करेंगे हम लोग वायरिंग। तो इन्वर्टर में जैसे कि हम लोग देखें कि इसमें हज़ार वोल्ट मैक्सिमम दे सकते हैं, ग्यारह सौ वोल्ट, हज़ार से ग्यारह सौ वोल्ट। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे कि एक स्ट्रिंग जो है दस सोलर पैनल का करेंगे और एक स्ट्रिंग नौ सोलर पैनल का करेंगे, जिससे हमारे 400 से साढ़े चार सौ वोल्ट जो है या 500 वोल्ट जो है वो बनेगा। और हमारा इन्वर्टर में जो है दो स्ट्रिंग जाके कनेक्ट करने वाले। तो अभी जो हमारा जितने भी पैनल्स है सबका अभी टाइटनेस वगैरह चेक कर लेना है, क्योंकि नट बोल्ट से फिक्स किया हुआ रहता है तो कहीं लूज नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हवा वगैरह में उड़ उड़ जाता है नहीं तो। तो सिविल वर्क वगैरह आपको समझ में आ गया कि कैसे करना है, कैसे किए हैं। इससे सीपेज वगैरह का कोई टेंशन नहीं होता, कहीं कुछ होता नहीं है। और अगर इस तरह का सिस्टम लगाना चाहते हैं दोस्तों, ऑन ग्रिड हो चाहे ऑफ ग्रिड हो या हाइब्रिड हो, तो इस तरह का ऑफ ग्रिड या हाइब्रिड सिस्टम लगाना चाहते हैं तो हम आप, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर, मेल आईडी सारा कुछ डिस्क्रिप्शन पे है। अब इसका करते हैं दोस्तों सीरीज। आप देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव जो है कनेक्टर्स एक साइड पे करके रखे हैं। और जितने भी स्ट्रक्चर का नट बोल्ट है सबको एक बार क्रॉस चेक कर लेना है कि टाइप प्रॉपर टाइट है या नहीं है। और दोस्तों इस तरह का सिस्टम लगाने में हमें कितना खर्चा आने वाला है वो भी आपको मैं इस वीडियो पे बताऊंगा, तो वीडियो पे बने रहिएगा। तो काफ़ी दिन जो है हो गया था, दो तीन दिन, तो इस पर कुछ धूल भी आ चुका है, तो थोड़ा सा गंदा दिख रहा है पैनल। और जो पैनल का मेक है दोस्तों वो वारी कंपनी की है। ये 545 वाट की एक सोलर पैनल है, आपको दिखाते हैं इधर 545 की एक सोलर पैनल है। और ये जो सोलर पैनल है दोस्तों ये बाईफेशियल सोलर पैनल है, देख सकते हैं 545 वाट का सोलर पैनल है। वारी का जो पैनल है दोस्तों उसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है। और वारी का पैनल का जनरेशन की अगर बात करें तो
नॉर्मल बाकी जितने पैनल्स है हमको सबसे बेस्ट लगता है वारी का पैनल। तो इसका देखिए सीरीज इस तरह से किया जाता है, नेगेटिव और पॉजिटिव। जो भी न्यू नया व्यूअर्स आए हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि नेगेटिव और पॉजिटिव को कनेक्ट कीजिए, वो होता है सीरीज। और अगर नेगेटिव नेगेटिव और पॉजिटिव को पॉजिटिव से कनेक्ट करते हैं तो वो होता है दोस्तों पैरेलल। पैरेलल करने से आपका एम्पियर जो है वो सेम रहता है और सीरीज करने से आपका पैरेलल करने से आपका दोस्तों एम्पियर जो है वो बढ़ जाता है और वोल्टेज कांस्टेंट सेम रहता है। जितना एक पैनल का वोल्टेज है उतना ही आपका रहेगा। और अगर सीरीज कनेक्ट करते हैं तो दोस्तों आपका एम्पियर जो है वो सेम रहेगा और वोल्टेज जो है वो बढ़ जाएगा। तो जैसे दो पैनल को हम लोग सीरीज किए और एक पैनल का वोल्टेज जो है पचास है तो आपका दो पैनल सीरीज करने से वह हज़ार वोल्ट तक आ जाएगा। अब करते हैं दोस्तों इसको सीरीज। अब इस साइड ऊपर का जो लास्ट वाले सोलर पैनल है इसका माइनस को लेके नीचे वाले का पॉजिटिव पे जाके कनेक्ट कर देना है। अब ये हमारा दसों सोलर पैनल जो है अभी ये सीरीज हो चुका है। अब इसको यहाँ से हम लोग जो है नीचे लेके जाएंगे इन्वर्टर की ओर। तो ये हमारा एक टेबल जो है कंप्लीट वायरिंग हो गया है। अब यहाँ से हम लोग पॉजिटिव को लेंगे और नीचे से हम लोग नेगेटिव को लेंगे और इस वायर को लेके जाके हम लोग डीसीडीबी में जाके कनेक्ट करेंगे। अब उस वाले टेबल का भी एज इट इज सेम हम लोग को वायरिंग करना है, देख सकते हैं। यहाँ से लिए हैं नेगेटिव और नीचे से लिए हैं, नीचे में जाके कनेक्ट किए हैं पॉजिटिव पे, वहाँ पे पॉजिटिव पे कनेक्ट किए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे पॉजिटिव पे जाके कनेक्ट किए हैं। अब आगे बचा है जो एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव, वहाँ से हमें डीसीडीबी में लेके जाना है। और जब भी आप काम करें तो मार्किंग वायर पे मार्किंग अगर करते हैं तो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि आपको बाद में वह कौन सी वायर पॉजिटिव है या कौन सी नेगेटिव है उसके लिए आपको जो है मल्टीमीटर वगैरह का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप एक बार काम करो तो एक तरीके से काम कीजिएगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो यहाँ से होते हुए हमारा जो है वायरिंग का काम हो चुका है। अब हम लोग नीचे लेके चलते हैं, लेके सोलर की वायर को, और जाके फटा फटाफट से जो है इन्वर्टर को चालू करते हैं जल्दी से और सिस्टम को चेक करते हैं कि हमारा सिस्टम रनिंग हुआ कि नहीं हुआ या कोई प्रॉब्लम है प्लांट में, सारा कुछ हम लोग जो है देखेंगे।
और यहाँ के व्यू की बात करें तो दोस्तों काफ़ी अच्छा जो है यहाँ का व्यू है और काफ़ी ज़्यादा ऊंचा है, चारों तरफ चट्टान ही चट्टान दिखता है। और यहाँ से होते हुए हमारा जो है डीसी की वायर है वो इधर से होते हुए गया है। और दोस्तों डीसी के साथ हमारा एक बॉडी अर्थ भी गया है, जो स्ट्रक्चर टू स्ट्रक्चर जो है बॉडी अर्थ है। अब दोस्तों आए हैं नीचे जहाँ पे हमारा डीसीडी भी लगा है, देख सकते हैं एक स्ट्रिंग का वोल्टेज जो है वो 438 आ रहा है और हमारा मिनिमम जो है 160 वोल्ट देने से हमारा इन्वर्टर जो है वर्क करना चालू कर देगा। अब इसको करते हैं दोस्तों एक बार ऑन। अभी इस पे ग्रिड कनेक्शन नहीं दिए हैं, इसमें सिर्फ अभी सोलर डीसी ही है, तो ये सिस्टम ऑन हो जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो इस पे आपको रेड लाइट देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर कोई कहीं पे भी वायरिंग में कोई दिक्कत होता है तो वो इन्वर्टर जो है वो रेड लाइट ब्लिंक करता है और चालू नहीं होता है। अब इसको चालू करके देखते हैं तो कुछ सेकंड्स लगता है, उसके बाद देख सकते हैं हमारा जो लाइट जो ब्लिंक कर रहा है वो ब्लू ब्लिंक कर रहा है। इसका मतलब आपका जो है सिस्टम जो है वो सही है, वायरिंग में आपका कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हमारा डीसी वाला पार्ट जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग एसी ग्रिड का पावर को जो है कनेक्ट करने वाले हैं। तो अब चलते हैं नीचे जहाँ पे हम लोग ग्रिड कनेक्ट करेंगे। और इन्वर्टर का जो है वायरिंग ऊपर में कंप्लीट हो चुका है। अब बता दूं कि ये वायर जो है ये सोलर से आया है, दो स्ट्रिंग, और ये पीला वाला वायर जो है ये बॉडी अर्थ पे आया है, ग्राउंड की है। और ये हमारा जो है वायर है, चार वायर एसी वायर, ये सिक्स स्क्वायर एम एम की, ये ग्रिड का है और इधर से आउटपुट होके इन्वर्टर पे आके कनेक्ट हुआ है ग्रिड। ऑन ग्रिड का मतलब ही दोस्तों कि ग्रिड से कनेक्टेड होना चाहिए, तो वो होता है दोस्तों ऑन ग्रिड। और यहाँ से हमारा जो है दोनों आउटपुट जो डीसी का है वो दोनों आके यहाँ पे कनेक्ट हुआ है इन्वर्टर पे। तो अभी चलेंगे हम लोग नीचे दोस्तों, नीचे जाके जो है इन्वर्टर को कनेक्ट करेंगे, ग्रिड का वायर का जो है कनेक्ट करेंगे। तो इधर से हम लोग कंडक्ट पाइप के मदद से हम लोग नीचे लेके आए हैं और नीचे में जो इनका बस बार है जहाँ पे मीटर वगैरह है वहाँ पे हम लोग जो है अभी वायर को कनेक्ट करेंगे। तो ऑन ग्रिड में बहुत सारे डाउट्स रहते हैं कि ऑन ग्रिड में इन्वर्टर में ग्रिड को कैसे कनेक्ट करें। मैं भी एक समय था जब ट्रेनिंग में था तो उस समय हमको भी समझ में नहीं आता था कि कैसे कनेक्ट करें, कहाँ पे करें। पर धीरे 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 आप जो है एक नहीं दो नहीं तीन करते करते आप जो है, या कोई अगर दिमाग से तेज है तो एक वीडियो में ही वो जो है सीख जाता है।
तो ये हमारा चार वायर जो है आया है, इसको अभी कट करेंगे, जितना वायर चाहिए उतना ही लेंगे और बाकी जो है निकाल देंगे। तो इनका बस बार में जो है अभी कनेक्ट करना है। तो ऊपर से एक बार आपको वापस फिर से दिखा देते हैं कि हम लोग कहाँ से वायर्स को लाए हैं। अब मीटर के, अब जब भी ऑन ग्रिड प्लांट लगाते हैं तो मीटर के बाद, मतलब मीटर में जो इनपुट आया है पोल से, उसके बाद मीटर का आउटपुट जहाँ पे भी आया है उस जगह पे आपको कनेक्ट करना है। देखिए यहाँ पे हमारा एक वायर, दूसरा वायर, ये तीसरा और ये चौथा, ये तीनों फेज ऊपर का नीचे का न्यूट्रल है। तो ये हम लोगों ने जो है कनेक्ट कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों इन्वर्टर के पास और इन्वर्टर को जाके ऑन करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोगों का डीसी का जो फ्यूज है उसको ऑन करते हैं। इसको डीसी को ऑन हो गया ये हमारा, और ये हमारा जो ग्रिड का पावर है फोर पोल एमसीबी है जो, इसको भी ऑन करना है और इस तरीके से जो है इसको ऑन कर देना है। इसके बाद जो है हमको इन्वर्टर का जो ऑन ऑफ स्विच है उसको ऑन करना है दोस्तों। यहाँ पे साइड में आपको देखने को मिलेगा इन्वर्टर का, हर इन्वर्टर में आपको इस तरह का स्विच मिलेगा ऑन और ऑफ। तो इस तरह से ऑन कर देना है। अब ये सिस्टम जो है ये रेडी हो चुका है और ये प्रॉपर काम कर रहा है। इसमें सिर्फ अभी जो है एक्सपोर्ट मोड को बंद किया हुआ है और ये जो है अभी रनिंग कंडीशन में है, कोई प्रॉब्लम नहीं है सिस्टम में। आपको इसका यूजर मैनुअल भी दिखाएंगे जहाँ पे लिखा हुआ साफ-साफ कि अगर बिलिंग कर रहा हो तो इसमें एक्सपोर्ट बंद है और अगर ब्लू लाइट जल रहा हो तो आपका सिस्टम जो है ये अभी ठीक है, कोई नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है, वायरिंग वगैरह में कहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए इसका मैनुअल, इन्वर्टर ऑन है, नॉर्मल रनिंग है और इस पे एक्सपोर्ट मोड जो है फ्लैश कर रहा है, मतलब इस पे अभी एक्सपोर्ट मोड जो है वो बंद है। और रेड होता है तो फॉल्ट आ जाता है, कुछ ना कुछ आपका फॉल्ट होगा। और सो उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे कि कनेक्शन कैसे करना है और किस तरह से जो है ऑन ग्रिड सोलर प्लांट का कनेक्शन होता है। बहुत ही इजी है। अगर वापस से आप, आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो व्हाट्सअप नंबर दिया गया, आप हमसे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। और इस बॉक्स को एसीडीबी को, डीसीडीबी को जो है दोनों को ही अभी बंद कर देते हैं। वायरिंग बहुत ही सिंपल है, कोई भी आप भी कर सकते हैं। और एक बार आपको मैनुअल दिखा देते हैं। और इस तरह का सिस्टम अगर कोई लगाना चाहता है ऑन ग्रिड सोलर प्लांट तो डिस्क्रिप्शन में हमारा mail ID, WhatsApp number, contact number सारा कुछ दिया गया है।
सो दोस्तों
कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। सो फिर मिलता है और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।